Hello guys, this is Vijay Kumar Rathod. आज हम google forms के पार्ट टू में प्रैक्टिकल देखेंगे google forms कैसे बनता है। यहाँ पर मैं ऑलरेडी google forms लिख के एंटर कर चुका हूँ। यहाँ पर मैं ब्राउज़र जो यूज़ कर रहा हूँ वो फायरफॉक्स यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पर क्लिक करेंगे Google forms sign in link पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लेआउट जनरेट हो होके आ गया। यहाँ पर प्लस पे क्लिक करूँगा मैं, ब्लैंक पे। मैंने ऑलरेडी क्वेश्चन पेपर का ब्लूप्रिंट यहाँ पर बना के रखा है। मैंने बाईलैंग्वेज क्वेश्चन पेपर बनाना है तो मैं यहाँ पर हिंदी में टाइप करके या तो अदर पर्टिकुलर लैंग्वेज में, लोकल लैंग्वेज में मैं टाइप करके उसको यूज़ कर सकता हूँ। सो अदर लैंग्वेज में कैसे लिख सकते हैं उसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी एक वीडियो जो है google input tool का मेरी चैनल में ऐड करके रखा हुआ है, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगा। तो डिटेलिंग में जाएंगे। यहाँ पर पहले तो हमारा लेआउट जो है वो एक्सेस कर देते हैं। अनटाइटल्ड फॉर्म आपको दिख रहा है, यहाँ पर बेसिक ब्लैंक जो हमारा गूगल फॉर्म है वो डिस्प्ले हो रहा है। तो मैं इसको एडिट करना स्टार्ट करूँगा। मेरे जो ब्लूप्रिंट है उसमें से मैंने इसको कॉपी कर लिया। तो इस तरह से मैं बाईलिंगुअल जो मेरा क्वेश्चन पेपर है वो जनरेट करके यूज़ कर सकता हूँ। अभी सेटिंग्स में जाएंगे। पहले यहाँ पर बेसिक सेटिंग्स जो है हमारे क्वेश्चन पेपर के लिए जनरेट कर लेते हैं। हमारा जो पहला ऑप्शन है वो कलेक्ट ईमेल एड्रेस, हम जहाँ पर रिस्पॉन्स जनरेट करेंगे, एक्सेस करेंगे तो उसको ईमेल आईडी जो है वो हम ले सकते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर ऑप्शन सेलेक्ट किया हुआ है और उसको हर बार उसका जो रिसिप्ट है वो जनरेट होगा। मैं यहाँ पर यूज़र को एक ही बार मेरा जो क्वेश्चन पेपर है अटेम्प्ट करने के लिए ऑप्शन दूंगा, तो लिमिट टू वन रिस्पॉन्स पर क्लिक करेंगे और उसका जो भी summary chart and text response है वो उनको मिलेगा। क्विजेस में जाएंगे। यहाँ पर हमारा जो क्वेश्चन पेपर है वो उसके अंदर हम मार्क्स जनरेट करके उसका आंसर जो है वो यहाँ पर कंडीशन के थ्रू वेरीफाई करवा के ऑटोमेटिक चेक हो जाए, इसके लिए हम यहाँ पर ये ऑप्शन को ओपन कर रहे हैं। तो इनेबल कर दिया। तो यहाँ पर डिटेल्स आप देख सकते हैं, इमीडिएटली आफ्टर ईच सबमिशन जो उसका ग्रेड है वो डायरेक्ट उनको मिल जाएगा और रिस्पॉन्स जो है उसका भी डिटेल मिलेगा कि मिस क्वेश्चंस, करेक्ट क्वेश्चंस और पॉइंट वैल्यूज़। प्रेजेंटेशन भी देखेंगे। यहाँ पर हम प्रोग्रेस बार जो है वो इनेबल कर देंगे तो यूज़र्स को यहाँ पर जो प्रोग्रेस बार है वो डिस्प्ले हो जाएगा। रिस्पॉन्स के अंदर हम मैसेज कोई देना चाहते हैं तो हम यहाँ पर मैसेज देंगे, thank you for your response.
सेव। तो मैंने बेसिक सेटिंग्स कर लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बेसिक हमने डिटेलिंग किया हुआ है वो एक्सेस हो रहा है। यहाँ पर प्लस करेंगे तो ऑब्जेक्ट ऐड होगा नया। यहाँ पर हम पुराना जो क्वेश्चन पेपर है उसमें से कोई क्वेश्चंस जो है इसमें एक्सेस करना चाहते हैं तो इंपोर्ट क्वेश्चंस का ऑप्शन है। टीटी मीन्स हम यहाँ पर कोई टाइटल या तो डिस्क्रिप्शन जनरेट करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर ये ऑप्शन जो है वो एक्सेस होगा। नेक्स्ट इज़ इमेज ऐड करने के लिए ऑप्शन है, ऐसे ही वीडियो ऐड करने के लिए ऑप्शन है और सेक्शन जो नया है उसको ऐड करने के लिए ऑप्शन है। तो मैं यहाँ पर सेक्शन जो है वो ऐड कर रहा हूँ। हमारा सेकंड सेक्शन रहेगा स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन। उसमें मैं फर्स्ट जो है वो क्लास एक्सेस करवाऊँगा यूज़र से। तो यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट में ले रहा हूँ। क्लास सिक्स के लिए अभी ये क्वेश्चन पेपर जो है वो एक्सेस हो रहा है और मैं रिक्वायर्ड इनेबल कर दूंगा। इससे क्या होगा कि जो क्वेश्चन है वो कंपलसरी हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा डिवीज़न है, तो इसके लिए मैं यहाँ पर ऑप्शन है डुप्लीकेट करके उस पर क्लिक करूँगा और मैं मेरा क्वेश्चन जो है वो अपडेट कर रहा हूँ सीधा। डिवीज़न में हम ए या तो बी जो है वो एक्सेस करेंगे। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन ऐड करेंगे, स्टूडेंट नेम। स्टूडेंट नेम रहेगा वो शॉर्ट आंसर में रहेगा। मैंने शॉर्ट आंसर सिलेक्ट कर लिया और उसको रिक्वायर्ड इनेबल कर दिया। मैं इसका कॉपी पेस्ट करूँगा। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पहला जो सेक्शन है वो कंप्लीट कर लिया। मैं नया एक सेक्शन ऐड कर रहा हूँ। अब यहाँ से हमारे क्वेश्चंस जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे। एमसीक्यूज, जो एमसीक्यू रहेगा वो एक मार्क का रहेगा, वन मार्क ईच मैंने लिखा हुआ है। और यहाँ से नया एक ऑब्जेक्ट ऐड करेंगे। एमसीक्यू है तो उसका मैं क्वेश्चन पहले डाल देता हूँ, उसके ऑप्शंस जो है वो भी मैं ऐड करूँगा।
मैंने यहाँ पर टोटल जितने भी ऑप्शंस थे वो ऐड कर दिए और रिक्वायर्ड इनेबल कर दिया। यहाँ पर मैं उसका आंसर दूंगा। आंसर देने के लिए यहाँ पर आंसर की पे क्लिक करना है। मैं यहाँ पर स्कैनर सिलेक्ट कर रहा हूँ और उसका जो भी पॉइंट है, मार्क्स है, वो यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ और डन करूँगा। इसकी मैं कॉपी करूँगा, नेक्स्ट एमसीक्यू ऐड करेंगे और इसका आंसर जो है वो रहेगा एसएमटीपी और डन कर दिया। नेक्स्ट सेक्शन हमारा रहेगा शॉर्ट क्वेश्चन आंसर का। मैं यहाँ पर सेक्शन ऐड कर रहा हूँ, इसकी डिटेलिंग ऐड करेंगे, two marks each. Question add करेंगे, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर है तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट पे प्लस क्लिक करेंगे और यहाँ से शॉर्ट आंसर सेलेक्ट करेंगे, इसका आंसर देंगे। यहाँ पर दो मार्क्स है तो मैं टू सेट कर रहा हूँ। आंसर जो है वो वर्ड में भी हो सकता है और नंबर में भी हो सकता है। तो मैंने वर्ड और नंबर में दोनों में ऐड कर दिया और उसके अलावा जो भी आंसर्स होंगे उसको इनकरेक्ट बताया जाएगा। डन करते हैं, रिक्वायर्ड करेंगे। सेकंड जो क्वेश्चन है वो हमारा ऐड कर रहा हूँ मैं। तो सेकंड क्वेश्चन के अंदर मुझे इमेज ऐड करनी है तो मैं यहाँ पर इमेज आइकॉन पे क्लिक करूँगा। यहाँ पर मेरे पास ऑलरेडी जो मेरी इमेज है वो सेलेक्ट करके मैं अपलोड कर रहा हूँ। और एल्स यहाँ पर गूगल इमेज सर्च ऑप्शन है, उससे भी मैं जो इमेज है वो ऑनलाइन सर्च करके यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर इसको सेट करूँगा, इसका अलाइनमेंट सेंटर। अब इसको चेंज और रिमूव भी कर सकते हैं। तो इसका जो आंसर रहेगा वो शॉर्ट आंसर रहेगा। तो मैं यहाँ पर आंसर जनरेट कर रहा हूँ, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस, और इसके दो मार्क्स ऐड करूँगा। नेक्स्ट सेक्शन जो है हमारा लॉन्ग क्वेश्चन आंसर का है, सेक्शन ऐड करेंगे, five marks each. Object add करेंगे, मैं यहाँ पर यूज़र को ऐसा इंस्ट्रक्ट करूँगा कि जो अपना आंसर है वो नोटबुक में लिख के उसका फ़ोटोग्राफ जो है वो यहाँ पर अपलोड करें। तो मैं यहाँ पर फाइल अपलोडिंग का ऑप्शन दे रहा हूँ। फाइल अपलोड पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पर स्पेसिफिक फाइल टाइप मैं सेट कर रहा हूँ, इमेज या तो पीडीएफ, और उसका यहाँ पर नंबर ऑफ़ फाइल्स जो है वो एक या तो एक से ज़्यादा अगर आपकी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप सेट करके उसको अपलोड करवा सकते हैं। यहाँ पर एक एमबी से लेकर दस जीबी तक आपका जो भी पर्टिकुलर फाइल है वो आप अपलोड करवा सकते हैं यूज़र्स के पास। मैं यहाँ पर रिक्वायर्ड इनेबल कर देता हूँ। नेक्स्ट इसकी कॉपी करूँगा, मेरा सेकंड क्वेश्चन ऐड कर दिया, नेक्स्ट सेक्शन ऐड कर दिया। अभी मैं यहाँ पर वीडियो का रिव्यू करवा के उसके रिगार्डिंग मैं क्वेश्चन पूछूंगा। मैं यहाँ पर ऐड करूँगा वीडियो। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरी चैनल है ऑलरेडी यूट्यूब पे RATHOD SOFTWARE करके। तो मैंने ऑलरेडी जो वीडियोस बना रखे हैं उसमें से मैंने कोई पर्टिकुलर एक वीडियो एक्सेस कर लिया। फॉर एग्जांपल सीसीटी की जो हमारी एग्ज़ाम हुई उसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो बनाया हुआ है। तो मैं यहाँ से यूआरएल कॉपी कर लूँगा
लिए यूज़ कर सकते हैं।
और पेस्ट करूँगा। सर्च करेंगे तो जो रिस्पेक्टिव वीडियो है यहाँ पर आप देख सकते हैं, और एल्स you are URL के थ्रू भी सर्च कर सकते हैं और सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं इसको सेंटर सेट करूँगा, क्वेश्चन वन सेट करेंगे, क्वेश्चन वन अपडेट करेंगे यहाँ पर।
यहाँ पर यस या नो में मैं आंसर यूज़र्स के पास से लूँगा और यहाँ पर उसके पॉइंट्स जो है वो थ्री मार्क्स रखे हैं, रिक्वायर्ड करेंगे। यहाँ पर और एक सेक्शन मैंने ऐड कर दिया, फीडबैक सेक्शन। फीडबैक सेक्शन में हम ऑब्जेक्ट ऐड करेंगे। यहाँ पर लीनियर ऑब्जेक्ट हम ऐड करेंगे, तो यहाँ पर यूज़र का रिस्पॉन्स जो है वो एक्सेस करवाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि जो भी पर्टिकुलर हमारा गूगल फॉर्म जो है वो जनरेट हो चुका है। इसको शेयर कैसे करते हैं वो यहाँ पर एक्सेस करेंगे। उससे पहले थोड़ा बेसिक डिज़ाइनिंग जो थीम है वो मैं यहाँ पर चेंज करना चाहूँगा, तो क्लिक करूँगा थीम्स पे। मैं रिस्पेक्टिव कलर जो है वो यहाँ से सेलेक्ट कर सकता हूँ। यहाँ पर फ़ॉन्ट स्टाइल जो है वो सिलेक्ट कर सकता हूँ एज़ पर माय रिक्वायरमेंट। यहाँ पर इमेज कोई अपलोड करनी है तो मैं अपलोड कर सकता हूँ। यहाँ पर बहुत सारी इमेजेस हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं ये इमेज सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप अपनी स्कूल का जो भी थीम है वो ऐड कर सकते हैं, जो इमेज है वो भी ऐड कर सकते हैं। इसका प्रीव्यू जनरेट करेंगे। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन पेपर जो है वो प्रोग्रेस बार के साथ जो भी सेक्शंस है उसके साथ यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है। सो, अब हम जानेंगे कि ये पर्टिकुलर फॉर्म जो है वो कैसे सेंड करना है। सेंड बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट ऑप्शन जो है वो ईमेल आ रहा है। ईमेल के साथ आप ये पर्टिकुलर फॉर्म को इंक्लूड भी कर सकते हैं as per your requirement. Next is link. Via link हम वो पर्टिकुलर जो गूगल फॉर्म है वो जो भी पार्टिसिपेंट है उनको भेज सकते हैं। यहाँ पर एक ऑप्शन है शॉर्टन लिंक, शॉर्टन यूआरएल। तो वो पर्टिकुलर शॉर्टन यूआरएल का हम यूज़ इसलिए करेंगे कि जो हमारी लिंक है वो अदर ब्राउज़र में कभी-कभार सपोर्ट नहीं करती है, तो हम इसको शॉर्ट कर देंगे। और लास्ट ऑप्शन है एच टी एम एल। हमारी कोई वेबसाइट वगैरह है उसके अंदर अगर हम ये पर्टिकुलर गूगल फॉर्म जो है वो ऐड करके यूज़ करना चाहते हैं तो उसका जो भी रिस्पेक्टिव कोड है यहाँ पर हमें मिल जाएगा। तो ये लिंक जो है थ्रू व्हाट्सएप में मेरे पार्टिसिपेंट्स को ऐड कर दूंगा। मैं यहाँ पर web dot WhatsApp dot com का यूज़ करूँगा। यहाँ पर क्यू आर कोड जो है वो मैं स्कैन करूँगा और जो भी पार्टिसिपेंट है उनके ग्रुप के अंदर या तो इंडिविजुअल में उनको शेयर कर सकता हूँ। अभी हम बात करेंगे रिस्पॉन्सेज की। मैं यहाँ पर रिस्पॉन्स कैसे देखना है और उसको एक्सेस कैसे करना है और उसके मार्क्स कैसे जनरेट करने हैं जो लॉन्ग क्वेश्चंस के, वो यहाँ पर दिखाऊंगा। रिस्पॉन्सेज पे क्लिक करना है। अगर आप एक्सेल शीट में जो रिस्पॉन्सेज है वो देखना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर जो भी मेरे पार्टिसिपेंट्स हैं उनके जो भी स्कोर्स हैं वो यहाँ पर डिस्प्ले हो रहे हैं और उसके जो भी रिगार्डिंग आंसर्स हैं वो भी आप यहाँ पर एक्सेस करके देख सकते हैं। तो आंसर्स जो है उसको रिव्यू कैसे करते हैं, चेक कैसे करते हैं, उसका यहाँ पर डिटेलिंग देखेंगे। आप देख सकते हैं सभी क्वेश्चंस के रिस्पेक्टिव ग्राफ्स जो हैं वो यहाँ पर डिस्प्ले हो रहे हैं, तो उसका एनालिसिस पूरा यहाँ पर एक्सेस हो रहा है। हम यहाँ पर क्वेश्चंस जो है वो भी डायरेक्ट एक्सेस करके उसको मार्क्स दे सकते हैं। और इंडिविजुअल जो रिस्पॉन्स हमें जनरेट होके मिला हुआ है, यहाँ पर टोटल तीन रिस्पॉन्सेस हैं। मैं सपोज़ सेकंड नंबर का जो रिस्पॉन्स है उसको मैं ओपन करूँगा। यहाँ पर आप उसके जो भी आंसर्स हैं वो आंसर्स यहाँ पर देख सकते हैं। जो भी राइट आंसर है उसका तो ऑटोमेटिक यहाँ पर उसको मार्क्स मिल जाएगा, बट जो लॉन्ग क्वेश्चंस है उसको आपको रिव्यू करना पड़ेगा, ठीक है, और उसका आंसर देना पड़ेगा। तो यहाँ पर उनका आंसर है तो उसका आंसर जो है वो सही है, उनके दो मार्क्स मैंने दे दिए और उसको सेव कर लिया। तो इस तरह से आप जो भी लॉन्ग क्वेश्चंस जो हैं उनके मार्क्स जो है यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर जो व्हाट इज़ कंप्यूटर है उसका जो भी स्क्रीनशॉट है वो यहाँ पर एक्सेस करने को मिल रहा है। सपोज़ ये स्टूडेंट ने कोई पर्टिकुलर इमेज है वो सेंड की हुई है लिख के, तो उसके जो भी मार्क्स हैं मैं यहाँ पर रिव्यू करके दे सकता हूँ। सपोज़ थ्री मार्क्स दिए और सेकंड क्वेश्चन के भी थ्री मार्क्स दिए। यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो तीन मार्क्स का है और इसको अभी सेव करेंगे तो उनके जो स्कोर है यहाँ पर ऑटोमेटिकली जो गूगल शीट है हमारी उसके अंदर अपडेट हो गए, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी लॉन्ग क्वेश्चन है उसके आंसर्स किस तरह से देखने हैं वो मैंने यहाँ पर आपको दिखाया। इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी हो please do comment in the comment section, please like and subscribe. और हमारे पार्ट थ्री के लिए एडॉन्स के लिए stay tune. Thank you very much.